नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है मेरा YouTube channel maths with Amar jha में। आज हम क्लास टेंथ का गणित का वर्कशीट संख्या सत्तर पढ़ेंगे। ये दिनांक 18 जनवरी 2022 के लिए है। हमारा टॉपिक है ठोस आकृतियों के संयोजन का आयतन, यानी संयोजन मतलब होता है जोड़। दो या दो से अधिक आकृतियां आपस में मिली हुई हो तो उसका जोड़ से बना आकृति का आयतन ज्ञात करेंगे। उसके लिए आपको ये घन का आयतन याद होना चाहिए, एल बी एच, घन, घनाभ का आयतन एल लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई यानी एल बी एच, घन का आयतन भुजा का क्यूब यानी ए ए ए, और बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच, शंकु का आयतन one by three pi r square h, साथ ही गोले का आयतन होता है four by three pi r cube and अर्ध गोले का two by three pi r square pi r cube. अब आइए, पहला सवाल दिया है। पहले सवाल में कंफ्यूजन है बच्चों, यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी आपको साथ-साथ दिखाता हूँ। देखिए इंग्लिश और हिंदी में आप खुद देख सकते हैं अंतर है। यहाँ पे कह रहा है बारह सेंटीमीटर लंबी तथा डेढ़ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले आधार के पांच पेंसिलों का आयतन ज्ञात करना है। शंक्वाकार भाग की ऊंचाई दिया हुआ तीन सेंटीमीटर। यहाँ पे कह रहा है और nine centimetre long pencil has base of radius इतना and height of contact of conical part is twelve centimetre. Conical part का कह रहा है यहाँ पे ट्वेल्व सेंटीमीटर है। अब find the volume of such five pencil, और दोनों को एक ही जैसे बनाए और दोनों में कुछ गलत है। वैसे हम जो दिया है उसी पे अभी बनाएंगे। और जो देखिए यहाँ पे तो नीचे वाली जो बात है वो फिगर में कुछ इस तरह बना दिया है। तो देखिए यहाँ पे लिया है ये आर लिया, देखिए ये आर तो डेढ़ सेंटीमीटर है, ठीक है, आर हमने डेढ़ सेंटीमीटर वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। इसकी हाइट दिया हुआ है तीन सेंटीमीटर, तो इसकी हाइट हो गया एच बराबर में तीन सेंटीमीटर, इसका एच, एच मान लेते हैं, या ये एच वन एच टू और ये पाई, इसको एच वन माना है और इसको एच टू माना है। अब देखिए एच टू बराबर क्या हो जाता, एच टू बराबर ये भी तो ये आर के बराबर होता, तो आर तो डेढ़ सेंटीमीटर क्योंकि अर्ध गोले का नीचे है तो ये अर्ध गोले का ये आर डेढ़ सेंटीमीटर होना चाहिए। तो डेढ़ और तीन मिलकर के कितना बना, डेढ़ और तीन साढ़े चार और छः, ये लिया है छः, तो छः plus one and half plus तीन, ये तो सारे मिलकर के टेन एंड हाफ होता है। ये इतना आर हो, ये इतनी लंबी होनी चाहिए थी, ठीक है, तो तब बनता। तो ये एच बर, एच टू बराबर में तब होता छः सेंटीमीटर। यहाँ पे गलत गलत दिया हुआ और इसमें अर्ध गोले का अभी कहीं पे क्वेश्चन में समायोजन नहीं है। अर्ध गोले हम पिक्चर देख करके ही देख रहे हैं, जो कि यहाँ पे अर्ध गोले लगा हुआ है। तो चलिए जिस तरह की आकृति है जैसे बनाया गया है उसी को समझ लें, लेकिन जहाँ पे गलत है उसको सही कर ले। ये टोटल जो ऊंचाई हो गई ये छः, तो इसकी ऊंचाई हो गई, और डेढ़ जो है ये वाली आर यहाँ जो है डेढ़ सेंटीमीटर इसकी हो गई, और इसकी एच टू हो गई तीन सेंटीमीटर जो दिया हुआ है। अब आइए अब हमारा प्रश्न की तरफ फिर से चलते हैं। तो पेंसिल का जो आयतन निकालेंगे तो पेंसिल में ये बेलन है, बेलन का आयतन प्लस शंकु का आयतन प्लस अर्धगोले का आयतन। तो बेलन का आयतन क्या होता है, वन बाय बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर, और बेलन के आयतन को हमने एच वन माना है, ठीक है। तो H pi r square H one, और शंकु का आयतन क्या होता है one by three pi r square और एच, एच यहाँ पे एच टू है, और साथ में अर्धगोले का आयतन क्या होता है फोर बाई अर्धगोले का टू बाई थ्री और पाई आर क्यूब. तो यहाँ से हम देखिए जो कॉमन है वो ले ले। कॉमन हमारे पास क्या है, पाई है, और क्या है कॉमन, आर स्क्वायर सब में है, तो पाई आर स्क्वायर कॉमन ले ले। इधर से बचेगा एच वन, इधर से बचेगा one by three H two, और इधर से बचेगा टू बाई थ्री और आर, ठीक है। तो अब पाई की, अब जो हमारे पास है पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन और आर की वैल्यू वन एंड हाफ था, तो उसको फ्रैक्शन में कर लीजिए, तीन बटे दो हो जाएगा। तो ये लिखे तीन बटे दो गुने तीन बटे दो, और एच वन हमारे पास था, एच वन जो ये लिए थे ये छः सेंटीमीटर, ये छः हो गया प्लस एक बटे तीन, और एच टू क्या था, एच टू हमारे पास ये आया था तीन, और R square two by three और आर, तो टू बाई थ्री और आर का, आर के बदले क्या आया था टू बाई थ्री और आर के बदले हमने थ्री बाई टू लिया था, तो ये हो गया थ्री बाई टू। अब इसको जहाँ कट सकता है काटिए, ये, ये तो सेवन ए, ये एलेवन हो जाएगा और ये टू से टू गया, थ्री से थ्री गया, ये इस तरह हो जाएगा, तो ये हो जाएगा eleven into nine by two और ब्रैकेट में छः और एक सात और छः और एक सात और एक आठ, तो इस तरह से ये आ गया। यानी यदि करते हैं, और ये सात भी था तो सात भी यहाँ पे है, तो यानी नाइन्टी नाइन बाई फोर्टीन और इंटू ऊपर में हो गया एट, एट, जिसको सॉल्व करने के बाद यहाँ पे मल्टीप्लाई करने के बाद देखिए तो ये एक का आयतन हुआ, ये एक का आयतन हुआ, तो ऐसे ऐसे कैसे हैं, ये, ये एक का आयतन हो गया इतना, तो पांच पेंसिलों का आयतन यानी पांच गुने एक पेंसिल का आयतन, तो इससे गुणा कर दिया तो ये सेंटीमीटर इसका आंसर, सेंटीमीटर क्यूब, यहाँ भी ये मिस्टेक है, तो सेंटीमीटर क्यूब इसका आंसर हुआ। ठीक है, दूसरा देखते हैं, यहाँ पे कह रहा है एक दवा का, एक दवाई का कैप्सूल बेलन के आकार का है जिसके दोनों किनारों पर अर्धगोला है, यानी इधर भी अर्धगोला है और इधर भी अर्धगोला है, दोनों के बीच कैप्सूल की कुल लंबाई 14 एम एम दिया हुआ है, तो ये 14 एम एम है। व्यास दिया हुआ है, यानी ये हो गया फाइव एम एम, फाइव एम। तो देखिए ये व्यास क्या होता है, टू आर बर, तो आर बराबर में क्या हो जाएगा, आर बराबर में इसका आधा हो जाएगा, ये आर है यानी ये फाइव बाई टू इधर गया और ये फाइव बाई टू इधर हो गया, ये आर हो जाएगा। तो इसका मतलब आ, हम जब निकालेंगे तो देखिए अर्धगोले के लिए आर इधर से इधर से, तो इसके, इसके बीच की ऊंचाई कितनी हो जाएगी, ये फाइव बाई टू हो गया इधर भी आर, तो इस, इसकी ऊंचाई यहाँ से यहाँ तक ऊंचाई कितनी हो जाएगी, ये चौदह था तो ये फाइव बाई टू इधर और फाइव बाई टू इधर कम हो गया तो चौदह में से पाँच चला गया तो नौ, चौदह में से पाँच चला गया तो बेलन की ऊंचाई हो जाएगी नाइन एम एम। बेलन की त्रिज्या ये, अर्धगोले की त्रिज्या भी है, तो बेलन का आयतन निकालेंगे तो बेलन कैप्सूल का आयतन निकालेंगे तो बेलन का आयतन प्लस दोनों अर्धगोले का आयतन, तो दोनों अर्धगोले मिला करके कुल गोले का आयतन हो जाएगा। तो यानी हम जानते हैं जो कि उसका फॉर्मूला क्या है, बेलन का आयतन two by pi R square H और टू into two by three pi r cube. तो जिससे पाई आर स्क्वायर यहाँ भी और यहाँ भी एक कॉमन आ गया, तो आपका हो जाएगा पाई आर स्क्वायर कॉमन आ गया, इधर से एच बचा, इधर से टू टू जा फोर बाई थ्री और आर बचा। अब वैल्यू पुट कर दीजिए, पुट करने के बाद जो आंसर आया इतना इसका आयतन हो गया। अब हमेशा की तरह कुछ सवाल दिए जाते हैं करने के लिए, तो आइए सवाल, पहला सवाल दिया है बारह सोलह सेंटीमीटर गुने बारह सेंटीमीटर गुने दस सेंटीमीटर बीमाओं वाले घनाभ से दो मिलीमीटर किनारे वाले घनों की कितनी संख्या बनाई जा सकती। तो ये फॉर्मूला होता है, घनों की संख्या निकालनी होगी तो बड़े मतलब दोनों को आयतन बर, बराबर होना चाहिए। तो इतनी बीमाओं वाले से कितने छोटे छोटे घन बनाए जा सकते हैं, तो बड़े वाले का आयतन से छोटे वाले का आयतन को डिवाइड कर दे, तो बड़े वाले का आयतन है सोलह गुने बारह गुने दस और नीचे दो गुने इसका आयतन हो जाएगा, घनाभ का आयतन भुजा गुने भुजा गुने भुजा होता है, तो दो गुने दो गुने दो, तो आप काटिए दो दूनी चार, ये ये आठ से कटेगा और ये हो जाएगा चार, फिर ये काटेंगे तो दो, तो घनों की संख्या क्या हो जाएगी दो, बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस, तो ये घनों की संख्या हो जाएगी दो सौ चालीस। ये दो, बारह और दस, बारह दूनी चौबीस को दस से किए दो सौ चालीस। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ये कह रहा है एक शंकु के आकार का ठोस, यानी शंकु के आकार का ठोस एक अर्धगोले के ऊपर खड़ा है, अर्धगोले पे खड़ा है, जिसकी त्रिज्या दी गई है, इसकी त्रिज्या दी गई है ये आर है एक सेंटीमीटर, तो आर बराबर में एक सेंटीमीटर, ठीक है। और शंकु की ऊंचाई, शंकु की ऊंचाई जो है एच, यानी ये ऊंचाई, इसकी ऊंचाई भी दिया हुआ है, एच is equal to दिया हुआ शंकु की ऊंचाई उसके त्रिज्या के समान है, यानी h is equal to r is equal to one. तो ठोस का आयतन ज्ञात कीजिए, तो ठोस का आयतन क्या होगा, ठोस का जो आयतन होगा ये होगा, ये आपका जो अर्धगोले का आयतन, अर्धगोले का आयतन प्लस यहाँ पे शंकु का आयतन, शंकु का आयतन, तो क्योंकि ऊपर में शंकु है तो आपको कह रहा है, देखिए अर्धगोले का आयतन क्या होता है, अर्धगोले का आयतन होता है two by three pi r cube, और ये बेलन का आयतन है टू बाई थ्री, शंकु का आयतन होता है वन बाय थ्री पाई और आर स्क्वायर और एच, और एच और आर कह रहा बराबर है तो एच बराबर आर समझ लीजिए, या वैसे भी रखना है तो अभी रखिए टू बाय थ्री और पाई और आर के आर स्क्वायर कॉमन, इधर वन बाय थ्री, इधर से देखिए यहाँ पे नीचे वन बाय थ्री कॉमन आ गया, बाहर निकाल लीजिए, और पाई भी बाहर आ गया और साथ में आर स्क्वायर भी बाहर आ गया, तो इधर से बचा टू आर, टू आर और इधर से बचा पाई भी कॉमन ले लिए, टू वन बाय थ्री भी कॉमन ले लिए, आर स्क्वायर भी कॉमन ले लिए, तो ये एच। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा वन बाय थ्री और पाई की वैल्यू ट्वेंटी, अभी पाई में ही रहने दीजिए, आर के वैल्यू वन है और टू इंटू वन और इसका भी वैल्यू वन ही है, एच के बराबर ही दिया हुआ है। यहाँ पे कह रहा है जो कि शंकु की ऊंचाई उसकी त्रिज्या के समान है जो कि एक है, यानी दोनों बराबर है, तो ये हो जाएगा वन बाय थ्री और pi into one into three, three से थ्री कट जाएगा तो ये हो जाएगा पाई आंसर, इसका आयतन हो जाएगा पाई, पाई आ, इसका आयतन क्या हो जाएगा, ठोस का आयतन पाई घन सेंटीमीटर, घन सेंटीमीटर, या इसको बाईस बटे सात भी लिख सकते हैं घन सेंटीमीटर। ठीक है, उम्मीद है समझ में आया होगा। सेंटीमीटर, सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर, मीटर में है तो मीटर, जो भी है उसके साथ घन लगा देना है। उम्मीद है समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।